और इसी बीच देखे भारत में इसराइल की पूर्वराज दूत, exclusive एबीपी नियूस से बोले हैं इसराइल के पूर्वराज दूत, हमले के पीछे एरान हो सकता है, डैनियल कैरमौन का ये कहना है, हमास की मदद एरान करता है, इस बार हमास के खिलाप निर्नाया कारवाई, य हमारी पॉलिटिकल नाकामी भी है, ये मान रहे हैं डैनियल कैरमौन, समर्थन के लिए प्रधान मंतरी मोधी का शुक्रिया भी किया, डैनियल कैरमौन ने अब से थोड़ी दिर पहले ही, हमारे फॉरिन अफेर एडिटर आशिश कुमार सिंग से बात की, जिस वक्त ये बात जा रहा है, इस बीच क्या है वहाँ क्या हालात इस पर बात करने के लिए हमारे साथ एक्स्क्लूजबली इसराइल से भारत में, इसराइल के पूर राजदूत अम्बैजडर डैनियल कैरमौन जोड़ रहे हैं, मैं उनसे सीथे बात करता हूं, दू यू सुस्पेक्ट बात जेड़ा हैं, अब इस बात श करें इस एक्राइब अप्सॉ आपर एकारइन, क्या है इस क्या एक्कूछत अप्स्क्टबड़ाब डैनि झाली रहे हैं, इस यू रहें विए व सपहाँ हैं, इस बात रहें में घईनीन पीच जाया करें, इस विए लिएमर्शने इनीन के न But what we are seeing in the south is a human tragedy made in, made by Hamas terrorist organization and the world should understand. There are questions being raised, Ambassador, about the intelligence failure. Our intelligence community has failed. The army has failed because it could not and did not respond in appropriate way. So I would say a leadership and a political failure, a military failure and an intelligence failure, which will be checked at the end of those hostilities. Well, thank you so much, Ambassador.